आरबीजी पाम oil का ड्यूटी फ्री import रहेगा जारी। 31 दिसंबर को खत्म होने वाली ड्यूटी फ्री import की मियाद सरकार ने मार्च तक बढ़ा दी है। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने नया आदेश जारी किया है, जिसके तहत पाम तेल पामोलिन पर ड्यूटी फ्री import जारी रहेगा। साफ शब्दों में कहें तो सरकार के अगले आदेश तक इन सभी वस्तुओं पर किसी तरह की आयात ड्यूटी लागू नहीं होगी। मलेशिया में आज पाम oil के भाव में करीब एक फीसद की गिरावट देखने को मिली, जबकि 2022 में अब तक पाम oil की कीमतों में चौदह फीसद की गिरावट देखने को मिली है, जबकि अपने हाई से पैंतीस फीसदी पाम oil का भाव टूट चुका है। आपको बता दें कि भारत सबसे बड़ा आयातक भी है। ऐसे में इसके अच्छे भंडार से अन्य खाद्य तेल की कीमतें प्रभावित होती हैं। ताज़ा आदेश के बाद देश में खाद्य तेलों के दाम एक दायरे में ही बने रहने की उम्मीद की जा रही है। Indonesia, Malaysia, Thailand, Argentina, Brazil, Ukraine और रूस इसके import देश हैं। वहीं कोरोना के कारण चीन में मांग गिरने की आशंका के बीच आज पाम oil पर दबाव देखने को मिला। इस बीच अमेरिकन सोयाबीन में भी दबाव दर्ज किया गया, जिसका असर भी पाम oil की कीमतों पर साफ दिखाई दिया। गौरतलब है कि रूस यूक्रेन युद्ध के कारण सनफ्लावर तेल का आयात भी प्रभावित हुआ है और खाने के तेल की कीमतों में उछाल आया था। खाने के तेल के import पर नजर डालें तो दो हज़ार सत्रह सोलह सत्रह में एक सौ चौवन लाख टन खाने के तेल का import हुआ, जबकि दो हज़ार अठारह उन्नीस में एक सौ पचपन लाख टन, तो वहीं दो हज़ार बीस इक्कीस में एक सौ पैंतीस लाख टन import किया गया और दो हज़ार इक्कीस बाईस में एक सौ चवालीस लाख टन खाने के तेल का import किया गया है। Bureau report, market times TV.